Hi guys, welcome back to the channel Shipra Mishra. This is Shipra Mishra और आज हम लोग viva को लेकर थोड़ा सा डिस्कशंस करने वाले हैं। uh, सबसे पहले तो uh, क्योंकि बहुत सारे बच्चों ने वोट किया है कि उन्हें नहीं पता है कि viva हो क्यों रहा है, english का viva होता है क्या, उनको मैं बता देती हूँ थोड़ा सा कि क्या हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, क्योंकि वो शायद इस दे, इस देश के प्राणी नहीं है। ऑलराइट, सो 40 मार्क्स के लिए आप प्रिपेयर कर रहे हो तो आपका जो पेपर है वो 40 नंबर का है और आपको 10 नंबर और मिलने वाले हैं, उसके लिए आपको प्रोजेक्ट और viva दोनों कराना है। अब बहुत सारे स्कूल है जो कि एएसएल करा रहे हैं, अगर आपका स्कूल भी वो करा रहा है तो बहुत अच्छी बात है क्योंकि वो CBSE को नहीं मानता है। पर अगर आपका स्कूल एकदम CBSE के अकॉर्डिंग चलता है, जो कि चलना ही चाहिए, तो आपसे प्रोजेक्ट बनवाया जाएगा और आपको viva भी आपका लिया जाएगा। मैं आपको पहले ही बता देती हूँ कि प्रोजेक्ट से रिलेटेड मैंने सारी की सारी जानकारी किसी इधर उधर कहीं तो डाल दी है और वो वीडियो के अंदर आपको पता चल जाएगा कि एग्जैक्टली आपको करना क्या है। अब ये वाले वीडियो के अंदर हम viva को डिस्कस कर लेते हैं। इससे पहले कि हम आगे बढ़े और जाने कि viva को कैसे एस करना चाहिए, पहले ये जानना चाहिए हम लोग को एकदम वहां जाकर क्या करना है वो नहीं देखना, हमें ये भी देखना है कि अभी हमें जाने से पहले क्या करना है। तो आपके प्रेपरेशन के अंदर क्या होना चाहिए, सबसे पहले तो मैं आपको बता देती हूँ कि आपसे ना कुछ दो तरीके के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। सबसे पहला तरीका का क्वेश्चन जो होगा वो होता है सब्जेक्ट रिलेटेड। तो ये वाले जो क्वेश्चन है ये सब्जेक्ट रिलेटेड क्वेश्चन होंगे। अब आपका सब्जेक्ट है english, तो इसमें कैसे क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, फॉर्मूले तो नहीं पूछ सकते, इसीलिए इसके अंदर आपको क्या करना चाहिए, आपको बेसिक जानकारी रखनी चाहिए, जैसे कि पोएट्स के नाम, जो कि मैं आपको हर वीडियो के अंदर करवाती आ रही हूँ, ऑथर्स के नाम, इसके साथ साथ में आपको याद रखने चाहिए सारे थीम और मैसेजेस, क्योंकि वो यही पूछ सकते हैं कि ये चैप्टर जो है, ये चैप्टर का मैसेज क्या है, तो थीम पूछ सकते हैं। और ज्यादा से ज्यादा अगर टीचर ऐसे चाहे तो कैरेक्टर पूछ सकती है, कैरेक्टर्स पूछ सकते हैं। तो ये बेसिक ऐसी चीजें हैं जिन पे आपसे सवाल पूछे जा सकते हैं। आपके पोएट्स हो गए, ऑथर्स हो गए, थीम हो गए और कैरेक्टर्स हो गए। तो आपका जो एक्चुअल viva है आपके इस टर्म के लिए, उसके अंदर जाने से पहले प्लीज ये सब प्रिपेयर करके जाइएगा। प्रिपेयर कीजिएगा पोएट्स को, ऑथर्स को, थीम को और कैरेक्टर्स को, तो सब्जेक्ट रिलेटेड क्वेश्चंस को आप आराम से क्रैक कर लोगे। अब बात कर लेते हैं ऐसे क्वेश्चंस की जो क्वेश्चन सब्जेक्ट रिलेटेड नहीं आने वाले हैं, दूसरे नंबर के क्वेश्चन होते हैं प्रोजेक्ट रिलेटेड। तो यहाँ पर दूसरे नंबर के क्वेश्चन जो आपसे पूछे जाएंगे वो प्रोजेक्ट रिलेटेड। अब क्या होता है, हमारे चुन्नू ने तो क्या किया है, प्रोजेक्ट को कॉपी कर लिया। चुन्नू चुन्नू ने सोचा क्या करना है, ऑनलाइन से उठा लेंगे या फिर किसी से बनवा लेंगे, ऐसा प्रोजेक्ट को कॉपी कर लिया। चुन्नी चुन्नू को ये भी नहीं पता है, चुन्नी हो गया, चुन्नू को ये भी नहीं पता है कि इसके ऑब्जेक्टिव में क्या लिखा हुआ है, क्यों बनाया है, ये कुछ नहीं पता। तो अभी ऐसे में अगर मुंह उठा के viva देने चले जाओगे तो डेफिनेटली एक्सटर्नल पकड़ लेंगे, जो कि अभी ऐसा है कि english में there are chances के एक्सटर्नल्स नहीं आए, आपके इंटरनल टीचर्स ही आपका viva ले हो सकता है आए, सो उसको भी लेकर थोड़ा सा चल रहा है। सो यस, प्रोजेक्ट जो है आपको प्रोजेक्ट रिलेटेड क्वेश्चंस को प्रिपेयर करने के लिए आपको यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, आपको रीड करना पड़ेगा पूरा प्रोजेक्ट एकदम अच्छे से। I know आपके पास टाइम की कमी है, बहुत सारी चीजें हो रही है and you don't have time कि आप बैठकर रीड करो, but you will have to, आपको रीड करना पड़ेगा। आप इसके साथ में प्रिपेयर अ समरी, आप अपने प्रोजेक्ट की एक समरी प्रिपेयर कर लीजिए। डेफिनेटली आप लोगों ने यहाँ पर प्रोजेक्ट बनाने में भी एक समरी प्रिपेयर की होगी और फिर आप ऐसी समरी भी प्रिपेयर कीजिए जो आप उस प्रोजेक्ट में बोलेंगे। तो जो आप एक्चुअली उस प्रोजेक्ट के बारे में दिखाने के लिए बोलेंगे वो आपको यहाँ पर प्रिपेयर कर लेनी है। तो आपको प्रोजेक्ट रीड करना है, उसके अंदर क्या-क्या डाला है आपने, क्या कॉन्टेंट्स है वो आपको पता होने चाहिए। And you will also have to prepare a summary so that अगर आपसे क्वेश्चंस पूछे जाए तो आपके पास में कुछ कॉन्क्रीट हो सामने वाले को बताने के लिए कि ये सारी चीजें आप जानते हो। सो, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बाद में जब हम लोगों ने अभी प्रेपरेशन कर ली है तो अब बात कर लेते हैं कि जब आप viva देने जाएंगे तब क्या होगा। देखिए दो तरीके के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। पहले तरीके के क्वेश्चंस तो सब्जेक्ट रिलेटेड थे जो हमने डिस्कस कर लिया, टीचर ने पूछ लिया अच्छा फटाफट से बता दो इंडिगो के ऑथर कौन थे, थिंग ऑफ ब्यूटी के पोएट कौन थे, डेरी का क्या रोल था, डेरी या फिर मान लीजिए उन्होंने डिस्कस कर लिया कि डेरी और मिस्टर लैम के अंदर क्या फर्क है। इस तरीके के क्वेश्चंस वो पूछे जा सकते हैं। ये क्वेश्चंस के लिए आपको सब्जेक्ट अच्छे से प्रिपेयर करके जाना चाहिए। देखिए viva जब लिया जाता है तो डेफिनेटली ये सोचा जाता है, अजम्पशन ले लिया जाता है कि अभी तक आपने सब कुछ अपना प्रिपेयर कर लिया है। तो आप ना सिर्फ english में नहीं, जब भी आप किसी भी सब्जेक्ट के लिए जाएंगे तो मेक श्योर कि आप अपने सब्जेक्ट को प्रिपेयर करके जाएं, सो that उस पर से कोई भी क्वेश्चन आ जाए, कुछ लिखने के लिए भी दे दे तो you know you have the idea. ऐसा वो वाले बच्चे जो आखिरी दिन में पढ़ते हैं वो अभी ऐसा ना करें प्लीज। सो, uh, इसके बाद में क्या होने वाला है, इसके बाद में तो ये तो सब्जेक्ट वाले क्वेश्चंस हैं जिनको आपको प्रिपेयर करना पड़ेगा जब आप सब्जेक्ट प्रिपेयर कर रहे हैं। अब बात कर लेते हैं ऐसे क्वेश्चंस की जो प्रोजेक्ट रिलेटेड होते हैं, जिनके आने के चांसेस ज्यादा होते हैं। तो सबसे पहला आपका जो इसमें से क्वेश्चन बनकर आ सकता है वो ये है कि भाई आप you know tell me about your project. आपको सीधा ऐसे पूछा जा सकता है कि tell me about your project, आप मेरे को अपने प्रोजेक्ट के बारे में बता दो। ये दो क्वेश्चंस मैं आज आपको बताऊंगी, बस वही उसी में सब प्रिपेयर हो जाएगा। तो tell me about your project, कि आप अपने प्रोजेक्ट के बारे में एक बार बता दीजिए कि you know क्या है, कैसे है, ऐसा बस इतना पूछा। इतना पूछा तो आपको एकदम से शुरू नहीं हो जाना है प्रोजेक्ट के बारे में बताने के लिए। Make sure that you take you know एक ब्रेक लेके एंड then उसके बाद में इसे एक फ्लो में लेकर आओ। ऐसा होना चाहिए कि रोबोटिक नहीं लगने चाहिए वो आप, है ना, रोबोट एकदम ऐसे नहीं होना चाहिए। Take a break and then उसके साथ में एक फ्लो में ही जाना चाहिए। ये आप ऑलरेडी अभी भी प्रिपेयर कर सकते हो। How will you prepare? सबसे पहले टेल अबाउट योरसेल्फ। अब इसके अंदर ये बताना शुरू नहीं करना है, हाँ मेरे को पाव भाजी ना बहुत पसंद है, आपको पता है फिर मैं क्या करता हूँ, मेरे को उसके ऊपर से बटर जो है ना वो बहुत अच्छा लगता है। ये आपकी शादी के लिए नहीं आया यहाँ पे। सो टेल अबाउट योरसेल्फ, तो इसके, इसका मतलब है आपको क्या बताना है, आपको बताना है कि भाई आप जो है You know आपका नाम क्या है, आप कौन से क्लास में हो, आपकी कौन सी स्ट्रीम है। टेल अबाउट योर प्रोजेक्ट, थोड़ा सा आप बताएंगे कि आपका टॉपिक क्या है, तो you have to speak about the topic, जो आपका प्रोजेक्ट है उसके बारे में। यहाँ पर टेक अ मिनट, ज़्यादा नहीं पर थोड़ा सा आपको ये भी बताना पड़ेगा कि आपने ये, ये जो प्रोजेक्ट है ये लिया क्यों आखिरकार, मतलब क्या रीज़न है आपने ये क्यों लिया। आप इसमें सच सच नहीं बताना कि मैम वो एक्चुअली मेरा मन तो नहीं था लेने का, पर टीचर ने क्या ज़बरदस्ती गन पॉइंट पे दिलवा दिया है, मन तो नहीं था, मेरे को तो पता भी नहीं था इसके बारे में, पर टीचर ने दिलवा दिया, ऐसा नहीं करना है। सो, ये भी आपको, अ, प्रिपेयर करना है। एंड then उसके बाद में आपको अपनी जो समरी हमने प्रिपेयर की है ना, वो समरी यहाँ पर बता देनी है। तो हमने जो प्रिपेयर की है वो समरी हम यहाँ पर बता देंगे। तो इससे क्या होगा, tell me about your project complete हो जाएगा। जब आप इतना करोगे तो अपने आप ही चांसेस बन जाएंगे कि आपसे और क्वेश्चंस नहीं पूछे जाएंगे। अगर आप ये अच्छे से बोल दोगे तो और क्वेश्चंस नहीं पूछे जाएंगे। इसको बोलने के लिए भी ऐसा नहीं होना चाहिए कि शिप्रा मैम ने ये बता दिया है तो चलो अब इसको जाके एकदम ऐसे उगल के आ जाते हैं, एकदम उल्टी नहीं करके आनी है वहाँ। I know that was gross but yes please ऐसा मत कीजिए। आप आराम से टेक ब्रेक्स, बीच बीच में ब्रेक लो, एकदम नेचुरल लगना चाहिए। रट के आए हो उदय भाई दिल के बहुत अच्छे इंसान है, मेरी टांग तोड़ दी पर बहुत अच्छे हैं जाके सही, ये नहीं होना चाहिए। सो मेक श्योर कि आप ये, आ, you know अच्छे से करें, प्रिपेयर जितना अच्छा ये करके जाएंगे, जितना आप बोलेंगे उतना कॉन्फिडेंट आप वहाँ रहेंगे बोलने के लिए। इमेजिन वो वाले बच्चे जो इस वीडियो को देख ही नहीं रहे हैं और वो मुंह उठा के जा रहे हैं, तो उनसे तो आप लाख गुना अच्छे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन सीधा आपके वहीं से उठ के आ सकता है, why have you selected this project, या why have you selected this topic. अब ये वाला जो क्वेश्चन है इसके अंदर और इसके अंदर एज सच कोई डिफरेंस नहीं है, फर्क बस इतना है कि इसके अंदर आपकी जो समरी है ये ज्यादा है और वाई कम है, जबकि इधर हम लोग क्या करने वाले हैं, इधर हम लोग ज्यादा फोकस किसके ऊपर करने वाले हैं, वाई पे फोकस करने वाले हैं, समरी तक पहुंचेंगे ही नहीं। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, पहले आप अपने बारे में बताओगे तो योरसेल्फ पहले आएगा, फिर आप बताओगे, आप, अ, you know जैसे आपने वो बता दिया, आप थोड़ा सा टॉपिक इंट्रोड्यूस करोगे एंड then उसके बाद में आप वाई को इलेबोरेट करोगे एंड that will be it. ज्यादा समरी बताने की जरूरत नहीं है, ये ज्यादा होना चाहिए। आप चाहें तो समरी से कंक्लूड कर सकते हैं, पर ये वाली जो समरी है ये कम होनी चाहिए। ये दो तरीके के क्वेश्चंस को प्रिपेयर कर लो, इनकी थ्योरी जो है वो बना के रख लो। जब आप ये, अ, थ्योरी बना लोगे तो इससे क्या हो जाएगा ना, इससे आपको, अ, जितने भी वो क्वेश्चंस पूछेंगे ना प्रोजेक्ट रिलेटेड, सबका आंसर मिल जाएगा। अब प्रोजेक्ट में क्या होता है, ऑब्जेक्टिव्स को लेकर क्वेश्चन होते हैं, टॉपिक को लेकर क्वेश्चन होते हैं, क्योंकि इसके अंदर इतना ज़्यादा डेटा नहीं है एंड I hope आपने डेटा नहीं डाला है तो आपको डेटा रिलेटेड क्वेश्चंस नहीं आएंगे। हो सकता है कि डेटा रिलेटेड क्वेश्चंस आ जाए अगर आपने गूगल से सीधा कॉपी करके डाल दिया है। सो मेक श्योर कि अगर आपने वैसा किया है तो you know कि आपने वहां पे एक्चुअली लिखा क्या है, ठीक है। ऐसा नहीं होना चाहिए आपने वहां लिख दिया एंड then teacher ने बोला अरे हाँ यार I loved your thoughts about this, you know.
मैंने कहा था नहीं जी, <laughs> मैंने कहा हाँ ma'am, I I do believe in it. So ऐसा नहीं होना चाहिए, you should know exactly क्या हो रहा है। सो, ये दो टॉपिक्स आपको बहुत अच्छे से प्रिपेयर करने हैं। जब आप ये टॉपिक्स अच्छे से प्रिपेयर कर लोगे तो आप viva के लिए रेडी हो जाओगे। Now there can be more questions to it, but I think जब आप इतना करोगे तो वो अपने आप सॉल्व हो जाएगा। नाउ कुछ टिप्स अगर मैं आपको देना चाहूँ तो सबसे पहली चीज़ ये है कि, अ, स्टे काम, एक हैंकी लेकर जाना, क्योंकि कुछ लोगों को मेरे जैसी इशू होती है, अ, थोड़ा स्वेटिंग होने लग जाता है, तो एक हैंकी लेकर जाना because it doesn't look nice. Greet करना चाहिए सामने वाले को, आ, क्योंकि वो एक्सटर्नल है, इवन if वो इंटरनल है, उनके पास में एक रिकॉर्डर होता है जिसमें वो रिकॉर्डिंग करते हैं, तो आप उन्हें एकदम टीचर के जैसे, एकदम आपके फ्रेंडली टीचर के जैसे ट्रीट नहीं कर सकते हो। You have to greet her और, uh, हिम। जब आपने ग्रीट कर लिया तो उसके बाद में उनको चांस दीजिए पूछने का क्वेश्चन, प्रोजेक्ट देखने का, एंड कोशिश कीजिए कि मुंह एकदम ऐसा ना हो कि जैसे मम्मी पापा ने है ना घर से ऐसे लाते मार मार के भेजा है। एक स्माइली फेस होता है तो कहीं ना कहीं अपने आप आपके अंदर कॉन्फिडेंस दिखता है, वो कॉन्फिडेंस दिखाता है ये स्माइल, क्योंकि इसका मतलब है आप घबरा नहीं रहे हो। अब ये स्माइल एकदम ऐसी अच्छ-, अच्छी स्माइल होनी चाहिए, दांत दिए ना भगवान ने तो उसको यूज करो फिर। और वहां पर ऐसा, और हर बार ऐसे नहीं, ये भी नहीं होना चाहिए। आप जब बात करते हो आप अपने हैंड जेस्चर्स का इस्तेमाल कर सकते हो, आप थोड़ी सी स्माइल रखो तो इससे और ज्यादा आपकी कॉन्वर्जेशन अच्छी हो जाएगी। अगर आप सिंगली जा रहे हैं बोले तो एक, एक इकलौते आप जा रहे हैं तब तो आप इसको और अच्छे से मैनेज कर सकते हैं। और याद रखिए कि स्माइल रखनी है, हैंड जेस्चर्स यूज करने हैं, फेशियल एक्सप्रेशंस यूज करने हैं। रोबोट नहीं हो तुम कि वहां जाकर ऐसे बोल दिया। आपकी टीचर आपको पढ़ाती है ना, यहाँ पे इतने सारे एक्सप्रेशन देते हैं क्योंकि आप इंसान हो, इंसानों का काम होता है एक्सप्रेशन देना। हाँ, वो लोग जो आते हैं और आके रोबोट के जैसे बोलकर चले जाते हैं वो रोबोट है, आप नहीं हो। तो एक्सप्रेशंस दो, एक्सप्रेशंस दो, हाथ मूव करो, ज्यादा नहीं होने चाहिए, ऐसे ऐसे नहीं होना चाहिए, और थोड़ा सा स्माइल रखो, इससे कॉन्फिडेंस दिखता है। पोस्चर आपका बहुत ज़्यादा, अ, अच्छा होना चाहिए। साथ ही साथ में जितने भी बच्चे जो कूल बनते हैं ना, जिनकी टाइयाँ दूसरों के पाँव में आ रही होती हैं, वो टाई वाई थोड़ा अच्छा सा लगा के आपकी यूनिफॉर्म काफ़ी क्लीन होनी चाहिए। देखिए ये, ये नहीं बताता है कि आप उस दिन क्या करने आए या फिर टीचर क्या है या एक्सटर्नल क्या है या स्कूल क्या है, ये आपके बारे में बहुत कुछ बताता है। अगर आप अच्छे से ड्रेस नहीं होते हो, आप एकदम प्रेजेंटेबल नहीं लगते हो, तो ये आपके बारे में बहुत कुछ बताता है। एंड ये आपका पहला, आप कह सकते हो, स्टेप है आउटर वर्ल्ड में। एंड I think आप यहाँ से अगर शुरू करेंगे तो जब तक आप बड़े-बड़े इंटरव्यूज दे रहे होंगे तब तक आप एक प्रो बन जाएंगे। तो ये आपको करना चाहिए। आपको ना बोलते नहीं रहना है, you should take necessary breaks in between. इससे लगता है कि आप सोच रहे हैं, और जब आप ब्रेक लेते हैं तो आपको सांस लेने का टाइम मिलता है, सोचने का टाइम मिलता है, टाइम लगता है तो आने वाले क्वेश्चंस जो हैं वो कम हो जाते हैं।
So you can take necessary breaks in between. If you want, you can also, uh, take water bottle with you. If you are a person जो बहुत पैनिक करता है, आप वाटर बॉटल भी अपने साथ लेकर जा सकते हो। एक और चीज बहुत इंपॉर्टेंट ये है कि जब आप अपनी समरी प्रिपेयर कर रहे हो, मेक श्योर कि आप बहुत कुछ ना बोल दो उसमें। ऐसा सोचो कि आप जैक हो और सामने जो बैठा है वो जो है। अगर आप कुछ भी बोलोगे तो वो क्रॉस क्वेश्चन करेगा, what is a creek, what is even जलाल्दी, अरे वो ऐसे क्वेश्चन करेंगे। इसके लिए the more you going to speak the more they will ask you question. इसका मतलब ये नहीं है टू द पॉइंट होना चाहिए। टेक ब्रेक्स, वही चीजें बोलो जो आपको आपने प्रिपेयर की हैं, वही वर्ड्स बोलो जो आपसे बोले जा सकते हैं, याद रखे जा सकते हैं। फैंसी वर्ड्स को याद करके वहां भूल के या मिसप्रोनाउंस करके या बिना या मीनिंगलेसली यूज करके किसी का फायदा नहीं हुआ है। So make sure that you do the same. So ये इसका कुछ, अ, यहाँ पे टिप है। इसके अलावा अगर हम देखें तो यहाँ पर, अ, अगर आप, अ, बहुत सारे लोगों के साथ जा रहे हो, जब मेरे viva हुए थे तो हम लोग तीन चार लोग थे जो साथ में थे, तो क्या होता है कि सामने, अच्छा ये सारे सब्जेक्ट्स के ऊपर एप्लीकेबल है, आपके बाकी सारे जितने लोग हैं उनसे भी क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। नाउ देयर आर, अ, अ, चांसेस कि उन्होंने ये वीडियो नहीं देखा और उनको तो viva में एकदम बहुत ही बुरा फीलिंग हो रहा है, तो अभी ऐसे में वो जो लोग हैं हो सकता है कि वो रिप्लाई ना भी कर पाए, तो आप क्या कर सकते हो, आप बोल सकते हो मे आई। अगर आपको वो आंसर पता है तो आप बोल सकते हो मे आई, और आप भी खुद इनिशिएटिव ले सकते हो। ये ना तो सिर्फ आपके अंदर कॉन्फिडेंस दिखाता है, ये इनिशिएटिव दिखाता है जिनकी बहुत कमी है बच्चों में, और अगर आप ये लेते हो तो आपको एक्स्ट्रा मार्क्स ही मिलेंगे। अच्छा, इसका मतलब ये नहीं है कि ओवर कॉन्फिडेंस दिखा दिया जाए बिना पूछे और बस बोल दिया जाए, बिकॉज टीचर का भी अपना एक प्लान होगा एंड उनको उनको फॉलो करना होता है। So make sure that you every time you ask may I, even if you don't ask, मतलब इवन इफ, uh, जो भी, uh, टीचर है वो उसको रिजेक्ट कर देती हैं, it's always good that you have taken an initiative, जो कि बहुत ही ज्यादा जरूरी है। अगेन आपके प्रोजेक्ट को अगर आपने बहुत अच्छे से पढ़ा होता है तो आपको कॉन्फिडेंस आता है। तो ये एक बार लास्टली अपना समरी अपने साथ लेकर जाइएगा। आपको जब भी ऐसे कोई क्वेश्चंस पूछे जाएं तो आप इनफैक्ट उनसे ये भी बोल सकते हो, ma'am I really I am not sure about this question, can we please change the question. आप आराम से उनको बोल सकते हो कि मैं श्योर नहीं हूं इस क्वेश्चन को लेकर, can you please change the question. उस क्वेश्चन को आप ट्राई करते, आप अटकते, आप फिर मुंह लटकाते, पंद्रह मिनट का ऑकवर्ड साइलेंस होता उसके अंदर और फिर आप निकाले जाते कमरे से। इससे अच्छा तो आप यही बोल दो, मार्क्स कटेंगे तो पहले भी कट रहे थे, अभी भी कट जाएंगे, पर कॉन्फिडेंस तो दिखेगा ना। तो यहाँ पे सीधा ही बोल दो, ma'am I am not sure about this question, मैं इस क्वेश्चन को लेकर श्योर नहीं हूँ, क्या आप प्लीज इसे चेंज कर सकते हैं। इसके साथ साथ में देखिए, english आपकी नेटिव लैंग्वेज नहीं है, वो आपकी भाषा नहीं है, उसमें अटकना संभाविक है, स्वाभाविक है।
ओके, सो हो सकता है कि आप उसमें अटको, that is totally cool यार, that is something जो कि आपके लिए बहुत कॉमन है, किसी के लिए भी कॉमन होगा। सो इफ यू फील कि आपको आपने जो याद किया था आप ये भूल रहे हो and you are taking longer pauses, जिससे सामने वाले को लग रहा है कि अब आप भूल गए हो and you want them to stop, तो आपको क्या करना चाहिए, ये ऑकवर्ड साइलेंस को फिल करने के लिए you can always ask ma'am can you give me a minute, and then उसके बाद में आप कंटिन्यू कर सकते हो। अगर आपको ऐसा लगता है that you should not be asking for minute, you can change your language. आप english में बोल रहे हैं, आप अपनी लैंग्वेज को चेंज भी कर सकते हैं, सामने वाला समझेगा। टूटी फूटी ग्रामेटिकली इनकरेक्ट english बोलने से तो लाख गुना अच्छा है कि हम लोग वहां पर उस टाइम के लिए अपना, अ, लैंग्वेज चेंज करके हो सकता है हिंदी कर लें, एंड then उसके बाद में जैसे ही वापस हम कॉन्फिडेंट फील करें वापस से हम english पे आ जाएं। तो ये I think बहुत अच्छा वर्क कर सकता है। ये मत सोचना इसमें तो नंबर कट जाएंगे ना, आप ये नहीं करते तो क्या हो रहा था, तब कौन से आपको दे रहे थे, अरे ये लीजिए सिल्वर प्लेटर पे नंबर, ये लीजिए आप इसके साथ लड्डू भी लेकर जाइए क्योंकि आप पास हो गए हैं। ऐसा नहीं हो रहा था ना, तो इट इज ऑलवेज बेटर अगर हम ये कर रहे हैं। अच्छा, अभी, अ, ये चीज़ का ध्यान रखना आपको बहुत ज़रूरी है कि आपके स्कूल वाले टीचर वहाँ पर होंगे to calm you, so don't worry, आपको ऐसे डरने की ज़रूरत नहीं है, युद्ध नहीं करने जा रहे हो वहाँ पे, अपनी बात को रखने जा रहे हो। एंड ये तो पहली बार हो रहा है, अ, you know life में ये बहुत बार होगा। मैं इतने सारे बच्चों के सामने आकर बोलती हूँ और, अ, आप लोग को भी बस ऐसा ही करना है, यही सोचना है कि वो आपका स्टेज है and you should feel confident about it. I would always, uh, suggest कि टेक डीपर, uh, ब्रेथ्स, जब आप जा रहे होते हो तो लंबी लंबी सांसें लो एंड then आप जाओ तो उससे आप अटकोगे नहीं। Try to take pauses so that you don't spit, आप स्पिट ना करो या फिर हो सकता है कि एकदम से ऐसा ना लगे कि आप रट के आए हो। तो ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आपको हमेशा ध्यान में रखनी चाहिए। आप चाहें तो आप अपना पेपर जिस पे आप ये क्वेश्चंस को आंसर कर रहे हैं उसे जेब में भी लेकर जा सकते हैं। एंड then अगर आप बहुत ही ज़्यादा एकदम एकदम दिमाग ही ब्लैंक हो जाए तो आप निकाल कर भी, आ, देख सकते हैं। Again take teachers permission, teacher की परमिशन हर चीज़ में आपको लेनी चाहिए। कॉन्फिडेंस आपका ऐसा होना चाहिए कि आपसे उतने ज़्यादा क्वेश्चंस ना पूछे जाए। अगर आप बिना बात डर जाओगे, आप लो कॉन्फिडेंस दिखाओगे तो टीचर और ज़्यादा क्वेश्चंस आपसे पूछेंगी, ये ध्यान रखना। अगर आपसे सीधा साधा क्वेश्चन इन दोनों में से कोई पूछा गया है और वो यही बोलेंगे कि चलिए आप ऐसा कीजिए कि आप प्रोजेक्ट के बारे में बता दीजिए, तो सीधा साधा क्वेश्चन आपसे पूछा गया है वो बता दो यार, धीरे धीरे ब्रेक लेकर बता दो and it will be done. So यही सारी चीज़ें थी। I am not going to take, uh, much of your time. See I have many tips and tricks but I wanted to share जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एंड आई होप ये आपके लिए हेल्पफुल होगा। एंड, If yes then please subscribe to the channel, like the video, comment down कि आप क्या करने वाले हो एंड uh, साथ ही साथ में शेयर करो इसे अपने दोस्तों के साथ में। अनाउंस करना चाहती हूँ प्रारंभ बैच को जो शुरू हो रहा है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मार्च से, फ्री ऑफ कॉस्ट है, यूट्यूब पे होने वाला है, बहुत सारी चीज़ें उसमें कवर होने वाली है, आपको शॉर्टर वीडियोस मिलने वाले हैं, एक एक घंटे के चैप्टर के वीडियोस नहीं आने वाले हैं, कैरेक्टर्स क्या सारी चीज़ें जो हमने डिस्कस की थी वो सब मिलने वाला है आपको। वहाँ पर वर्कशीट्स भी मिलने वाले हैं, लाइव वर्कशीट्स का डिस्कशन भी होने वाला है और उसके एडिशन में भी बहुत कुछ है। एब्सोल्युटली फ्री है। करना बस इतना है कि चैनल को आप रेकमेंड कर सकते हैं बहुत सारे लोगों को और आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। हम रिलेटिवली uh, काफ़ी करीब आ चुके हैं हंड्रेड के सब्सक्राइबर्स के, सो आई होप आपके सपोर्ट के साथ में वो हम बहुत ही जल्दी अचीव करेंगे। So yes, I will see you there and I will see you in my next. Bye bye, take care.